Bigg Boss 18 के घर के अंदर कन्फेशन रूम में रोता हुआ मुस्कान को देखकर Vivian dsena भी कन्फेशन रूम में पहुंच गए। Vivian dsena ने मुस्कान बामने के आंखों से जो आंसू निकल रहे थे उन आंसुओं को पोंछते हुए Vivian dsena ने सबसे बड़ा फैसला जो है बिग बॉस को सुनाया और साथ दिया पूरी तरह से मुस्कान बामने को और मुस्कान बामने को सबसे बड़ा वादा किया उनके साथ। आइए आप सभी दर्शकों को बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में दोस्तों यही बात। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Quick TV News को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। Bigg Boss 18 के घर के अंदर जो मुस्कान बामने हैं वो काफी अकेला महसूस कर रही हैं, काफी अकेलापन जो है वो महसूस कर रही हैं और वो एपिसोड में भी नहीं दिखाई दे रही। इस वजह से बिग बॉस के मेकर्स ने उन्हें कन्फेशन रूम में बुलाते हैं और कन्फेशन रूम में बुलाकर मुस्कान बामने से उनके उनका पक्ष जो है वो जानने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार इतनी खोई खोई वो क्यों है। इसके बाद मुस्कान बामने बोलती है कि मुझे परिवार की याद आ रही है और परिवार के बिना मैं इतने दिनों तक कभी भी नहीं रहती हूँ। ये बात मुस्कान बामने बोलती हैं। अब मुस्कान बामने जो है वो ये भी रिक्वेस्ट करती है कि मैं अपने परिवार से बात कर सकती हूँ क्या और मुझे एक फ़ोटो मिलेगा प्लीज़। ये बात बोलते हुए बिग बॉस से रिक्वेस्ट करते हुए रोते बिलखते हुए नजर आती हैं और ऐसे में Vivian dsena पहुंच जाते हैं दोस्तों कन्फेशन रूम में, क्योंकि बिग बॉस के मेकर्स जो हैं वो सब उनके समझाने के बावजूद भी मुस्कान बामने लगातार रो रही होती हैं और बिग बॉस के मेकर्स ने Vivian dsena को काफ़ी समझदार सुलझा हुआ इंसान माना और उन्होंने कन्फेशन रूम में बुला लिया Vivian dsena को। और Vivian dsena ने बड़े ही प्यार से समझाया, अ, मुस्कान बामने को और साथ ही साथ ये बोला कि मुस्कान तुम्हारे परिवार वाले बहुत ही अच्छे होंगे, तुम्हें देख रहे होंगे, बहुत ज़्यादा वो लोग प्राउड फील कर रहे होंगे और तुम्हें अच्छा खेलना है और तुम्हें अच्छा दिखना है और जब तुम अच्छा दिखोगी, जब तुम अच्छा खेलोगी तभी तो तभी तो, अ, तुम्हारे परिवार वाले तुम पर गर्व करेंगे। अभी भी तुम पर गर्व कर रहे होंगे लेकिन तब ज़्यादा कर रहे होंगे। ये बात जो है वो बोलते हैं और बिग बॉस से रिक्वेस्ट करते हैं कि बिग बॉस प्लीज़ एक फैमिली फ़ोटो जो है इन्हें दे दीजिए। ये बात जो है वो कहते हुए नज़र आते हैं दोस्तों। कोई और नहीं बल्कि Vivian dsena Bigg Boss के मेकर से रिक्वेस्ट करते हुए नजर आते हैं और कहते हैं कि मुस्कान काफ़ी अच्छी लड़की है और अब से मैं तुम्हारा भाई हूं और जब भी तुम्हें कोई भी ज़रूरत पड़े तो मुझे ज़रूर याद कर लेना। ये बात जो है वो बोलते हैं। तो ये चीज़ें आप सभी दर्शकों को अपकमिंग एपिसोड में देखने को मिलेगा Bigg Boss 18 के घर के अंदर। सो कितने ज़्यादा आप हैं एक्साइटेड दोस्तों इन सभी चीज़ों को देखने के लिए Bigg Boss 18 के घर के अंदर। सो कमेंट के थ्रू आप हमें ये बात ज़रूर बताएं दोस्तों। और Vivian dsena का एक अलग अंदाज देखने के लिए कितने ज़्यादा आप हैं एक्साइटेड, ये भी बताएं आप हमें।